और काइल मायर्स का वो बात करनी हमें बाकी है यहाँ पर कि उनका जो कैच छूटा, क्या वही अलका आप मानती हैं कि टर्निंग पॉइंट था?
बिल्कुल था, बिल्कुल था, क्योंकि जिस तरीके से उनका कैच छूटा है, बड़ा एक तो बहुत ही आसान कैच था, ऐसा लगा जैसे हाथ में आया और बस हाथ से छोड़ दिया गया। और वो जो कैच छूटा है उसने छह छक्के सात छक्के लगवाए हैं, सोचिए जरा, मतलब टर्निंग पॉइंट था। मैं तो ये कहूंगी कि शायद इंतजार कर रहे थे कि कुछ ऐसा हो और मैं कुछ ऐसा कर जाऊं। और डेब्यू मैच था, उनको मतलब यकीन नहीं होगा कि उनका एक कैच छूटना इतना बड़ा माइलस्टोन साबित हो जाएगा।
बिल्कुल 14 रन पे थे जब उनका कैच छूटा और अब उन्होंने क्या करके दिखाया ये टीवी स्क्रीन पर, आपके मोबाइल स्क्रीन पर आपके सामने है।
हम्म।
तिहत्तर रनों की पारी खेली 38 गेंदों पर और एक ऐसा मुकाम जो है हासिल करवा दिया लखनऊ सुपर जायंट्स को, एक ऐसी सेफ सिचुएशन में ले जा दिया जहां पर प्रेशर जो था फिर वो दिल्ली की टीम के ऊपर माउंट होता रहा। व्यूअर्स को यह भी जानना जरूरी है कि मैच के दौरान ड्यू भी पड़ी, ओस भी पड़ी, उस समय दिल्ली के बल्लेबाजों को बल्लेबाजी करने में आसानी होती और मुश्किल होती लखनऊ के यहां पर जो है गेंदबाजों को, मगर उस, आ, उस एडवांटेज का भी वो एडवांटेज नहीं उठा पाए और यहां पर जो है लखनऊ ने जीत हासिल कर ली है। हमने काइल मायर्स की बात करी जो एक सुपरस्टार रहे लखनऊ की तरफ से, अलका दूसरे की भी बात करनी जरूरी है, मार्क वुड की बात करनी जरूरी है। मार्क वुड ने पांच विकेट निकाले हैं, बड़ी बात होती है टी ट्वेंटी मैच में पांच विकेट निकालना।
और कितने कॉन्फिडेंट थे जब वो खेल रहे थे, जब वो बॉलिंग कर रहे थे तो ऐसा लग रहा था जैसे उनको पता हो कि मुझे ये विकेट लेना ही है। और नाम भी देखिए, वुड नाम रखा और बिल्कुल अपने नाम को सच कर दिखाया उन्होंने। और पांच विकेट लेना, बिल्कुल सही कहा कुणाल आपने, बहुत बड़ी बात होती है टी ट्वेंटी मैच में। उनको जितना मौका दिया गया उस मौके का उन्होंने ज्यादा फायदा उठाया। मैं कहूंगी मौके पर चौका मारा तो बिल्कुल गलत नहीं होगा।
बिल्कुल, यहां पर तीन फ्रंट लाइन उन्होंने बैट्समैन को आउट किया, एक तरीके से टॉप ऑर्डर को धराशायी कर दिया।
बिल्कुल।
यहां पर पृथ्वी शॉ को उन्होंने आउट किया, बोल्ड किया और अगली गेंद पर मिचेल मार्श को बोल्ड कर दिया। उसके बाद जब वो फिर गेंदबाजी करने आए, ये दो विकेट उन्होंने दो गेंदों पे निकाले और उसके बाद दिल्ली बैकफुट पर चली गई, वहां से कभी भी उबर नहीं पाई। तीसरा विकेट जब उन्होंने लिया तो उन्होंने वहां पर जो है सरफराज खान को जो है आउट करवाया, वो समझ ही नहीं पाई, इतनी गति थी और उसके बाद वो बल्ले से लग के गेंद सीधा थर्ड मैन की तरफ गई, वहां पर वो कैच आउट हो गए। बाद में जब उन्हें आखिरी ओवर दिया गया तो वहां पर उन्होंने दो विकेट निकाले। एक कहावत है अलका क्रिकेट के अंदर कि there is no substitute for pace, और मार्क वुड के पास वो पेस है, वो गति है जिससे वो डिफरेंस पैदा करते हैं।
बिल्कुल।
बल्ले गेंदबाजी के लिए माकूल नहीं था, जब ड्यू पड़ रही थी, ओस पड़ती है ना, तो गेंद को ना पकड़ना, उसको उसको ग्रिप करना मुश्किल हो जाता है और गेंद बल्ले पे आसानी से आती है, मगर मार्क वुड की तेजी ऐसी थी कि उन्होंने चकमा दे दिया।
बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, और सुपर शनिवार मार्क वुड के लिए बहुत अच्छा रहा, लखनऊ के लिए बहुत अच्छा रहा।